Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। प्यारे विद्यार्थियों, मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि परीक्षाएं आ गई हैं और अब बिल्कुल दिल लगाकर पढ़ाई कीजिए। बहुत समय कीमती है और हम आपके साथ हैं हर तरह से। आपको पता ही है कि magnet brains हमेशा आपके साथ है, जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ आपके लिए अब magnet brains की बुक्स और ई बुक्स भी प्रोवाइड कर रहा है। जी हाँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, क्लिक कीजिए और बुक्स का लाभ उठाइए। बेटा, ये बुक्स हैं आपके लिए जादू का खजाना, या यूं कहूं कि ना केवल ये बोर्ड एग्जाम में ही आपको सफलता प्रदान करवाएंगी, बल्कि आगे आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्रैक करने में भी पूरी पूरी हेल्प करेंगे। चलिए तो चलते हैं इस वीडियो की तरफ। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक अंतरा का पार्ट छह शुरू कर दिया है और इस वीडियो में हम करने वाले हैं vasant aaya और todo कविता के प्रश्न उत्तर। NCERT Solutions हम करेंगे, तो मेरे साथ बने रहना ताकि आप हर एक प्रश्न के अर्थ को समझकर उसके उत्तर को भी जान सको, क्योंकि जब तक हम प्रश्न के अर्थ को नहीं समझेंगे उत्तर को जानना हमारे लिए कठिन होता है। फिर हम क्या करने लगते हैं, हम रटंत विद्या को अपनाते हैं। तो रटने की प्रक्रिया को कदापि स्थान मत देना, सुनना, समझना और अपने शब्दों में उत्तर लिखने की कोशिश करना। पहला प्रश्न है, वसंत आगमन की सूचना कवि को कैसे मिली? अब क्या हुआ था, याद है हमने कविता पढ़ी थी। I hope आपने Previous Video देखा होगा। यस, जब कवि घूमने जा रहे थे, सैर पर जा रहे थे और उन्होंने आसपास देखा कि कुछ पीले पीले पत्ते झड़ रहे हैं, आ, पेड़ों पर कुछ नई नई कोपलें आ रही हैं, तो क्या ये वसंत का आगमन है? और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हाँ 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 हाँ, कैलेंडर में भी देखा था कि वसंत ऋतु आने वाली है, ये सब भी जिक्र किया है। कवि फुटपाथ पर चलते हुए प्रकृति में आए परिवर्तनों को देखते हैं और उसे ज्ञात होता है कि हाँ भाई वसंत आ गया है। उसे चिड़िया की कूक, पेड़ों से गिरे पीले पत्ते और गुनगुनी ताजा हवा वसंत के आगमन की सूचना देते हैं। प्रकृति में हुए ये परिवर्तन उसे वसंत के आने का आभास कराते हैं और घर पर जाकर कैलेंडर इस बात की पूर्ण रूप से पुष्टि कर देता है कि यस, वसंत ऋतु आ गई है। अगला प्रश्न है, कोई छह बजे सुबह फिर की सियाई चली गई, पंक्ति में निहित भाव स्पष्ट कीजिए। इस तरह के प्रश्न आते हैं, इन प्रश्नों को ध्यान से सुनो बेटा और इनमें निहित जो अर्थ दिए हैं उनको समझकर अच्छे से मस्तिष्क में रखना। अब भाव स्पष्ट करना है कि वसंत के आने से पहले वायु में अधिक ठंडक विद्यमान होती है, इसमें मनुष्य सिहर उठता है। मतलब शीत ऋतु थोड़ी सी जाती हुई सी, ग्रीष्म ऋतु थोड़ी सी आती हुई सी, और ये जो आ, उनके बीच का जो काल रहता है या समय रहता है, यही वसंत ऋतु होती है। ठीक है, परंतु वसंत के आगमन के साथ ये हवा गुनगुनी सी हो जाती है, थोड़ी सी थोड़ी सी गर्म, थोड़ी सी ठंडक, मतलब बहुत ही अच्छी।
मानो कोई युवती गर्म पानी से स्नान करके आई हो। यह हवा फिरकी की भांति गोल गोल घूमती है और अचानक रुक भी जाती है। इसमें सिहरन पैदा करने वाली ठंडक विद्यमान नहीं होती है। वसंत की हवा में ठंडक समाप्त हो जाती है और गर्माहट हृदय को आनंदित कर देती है। अलंकार बताइए, शब्द अलंकार, अर्थ अलंकार, अनुप्रास, उप अनुप्रास, यमक और श्लेष शब्द अलंकार है। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण, अतिशयोक्ति अर्थ अलंकार है। शब्दों के प्रयोग से सुंदरता आए शब्द अलंकार, अर्थों के प्रयोग से चमत्कार आए तो अर्थ अलंकार। अब देखते हैं यहाँ क्या कोई शब्द का रिपीटेशन है, क्या शब्द के कारण सुंदरता आई है। तो यहाँ पर है बड़े बड़े पिए राय पत्ते। क्या कुछ ऐसे शब्द आए हैं जिनसे अच्छा सा लग रहा हो? हाँ बिल्कुल, बा और बा, पा और पा। हाँ, तो मतलब शब्दों के आने से सुंदरता आई है, तो जरूर इसमें होगा अनुप्रास अलंकार, क्योंकि जहां वर्ण की आवृत्ति होती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है, और जहां एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आ जाए और उस शब्द के अर्थ भी सेम हो तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। इसलिए इस पंक्ति में अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। दूसरा है कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, के जैसे, के समान, तो प्रस्तुत पंक्ति में मानवीकरण अलंकार है। अब युवती मतलब उन्होंने मौसम को क्या कह दिया कि ऐसा लगा जैसे युवती गर्म पानी से नहाकर सुबह सुबह आई हो, तो यहां पर मानव की तुलना कर दी प्रकृति पर, तो मानवीकरण अलंकार हो गया। खिली हुई हवा आई, फिर की सी आई चली गई। अब यहाँ फिर की सी, जहां सी सा के जैसा के समान होता है वहां उपमा अलंकार होता है, तो जरूर इसमें उपमा अलंकार भी होगा और हाँ के कारण हो सकता है अनुप्रास भी हो। तो प्रस्तुत पंक्ति में हवा की तुलना फिरकी से की गई, अतः यहाँ उपमा अलंकार तो है। इसी के साथ इस पंक्ति में अनुप्रास भी है क्योंकि हा वर्ण की आवृत्ति हुई है, तो जहां वर्ण की आवृत्ति, अक्षर की आवृत्ति होती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है, और जहां के समान, के जैसा, के सा, सा, सी ऐसा आता है उसमें उपमा अलंकार होता है। अब है कि दहर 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 कहेंगे कहीं ढाक के जंगल, तो प्रस्तुत पंक्ति में दा वर्ण से अधिक बार आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है और दहर दहर के कारण पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। ठीक है, याद रखिएगा। किन पंक्तियों से ज्ञात होता कि आज मनुष्य प्रकृति के नैसर्गिक सौंदर्य की अनुभूति से वंचित है? नैसर्गिक मतलब वास्तविक, जो रियलिटी है, जो वास्तविकता है, जो यथार्थ है, उससे कहीं ना कहीं मनुष्य वंचित है, उस वास्तविकता का आनंद नहीं ले पा रहा है मनुष्य। क्यों? नीचे दी गई पंक्ति से ज्ञात होता है, कल मैंने जाना कि vasant aaya और यह कैलेंडर से मालूम था कि अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी दफ्तर में छुट्टी थी।
मतलब कहीं ना कहीं इस पंक्ति से हमें ये समझ में आया कि मनुष्य, यहाँ पर कवि ने स्वयं को इन्वॉल्व करते हुए, स्वयं को शामिल करते हुए ये बताया है कि हम सभी कैलेंडर पर डिपेंडेंट हो गए हैं। प्रकृति में क्या परिवर्तन हो रहे हैं, प्रकृति के परिवर्तनों को ध्यान में ही नहीं रखते, मतलब हम कहीं ना कहीं प्रकृति से दूर जाते जा रहे हैं। ऐसा क्यों? हम प्रकृति के ही अंग हैं, हम प्रकृति के ही रूप हैं, तो हमें प्रकृति के साथ ही रहना होगा। यह प्रमाण था और कविताएं पढ़ते रहने से पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल और बौरावेंगे। अगला प्रश्न है, प्रकृति मनुष्य की सहचरी है, साथिन है, है ना। इस विषय पर विचार व्यक्त करते हुए आज के संदर्भ में इस कथन की वास्तविकता पर प्रकाश डालिए। तो यह बात सत्य है कि प्रकृति मनुष्य की सहचरी है, मनुष्य और प्रकृति एक दूसरे पर आश्रित हैं। ना तो प्रकृति मनुष्य के बिना सुंदर है, ना मनुष्य प्रकृति के बिना सुंदर है। जब से मनुष्य का अस्तित्व इस पृथ्वी पर उत्पन्न हुआ है, प्रकृति ने भी सहचरी की भांति उसका साथ निभाया है। कैसे? देखो, मनुष्य का जीवन प्रकृति पर आश्रित है, ये हम सब जानते हैं। रहना, सुनना, खाना, पीना सब कुछ प्रकृति पर निर्भर है, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि प्रकृति ने मनुष्य का साथ निभाया है। उसने मनुष्य की हर सुख सुविधा का ख्याल रखा है, उसके अस्तित्व को पृथ्वी पर पनपने के लिए सभी साधन दिए हैं। प्रकृति के सानिध्य में रहकर ही मनुष्य सभ्य भी बना है और ज्ञान प्राप्त किया है। आज वह चांद तक जा पहुंचा है और साथ ही साथ अत्याधुनिक साधन भी उसके पास उपलब्ध है। कई तरह की तकनीकी विज्ञान से वो जुड़ चुका है, कई सारे आविष्कार वो कर चुका है। उसके पास जो छोटी से लेकर बड़ी वस्तु है वह सब प्रकृति की देन है। मनुष्य का अपना कुछ भी नहीं है, उसने जो पाया है प्रकृति रूपी सहचरी से ही पाया है। आरंभ में पूरी पृथ्वी पर प्रकृति का ही साम्राज्य था। जब मनुष्य नहीं था तब की बात की गई है कि संपूर्ण प्रकृति पर आ, मतलब पूरी पृथ्वी पर प्रकृति का ही अधिकार था। परंतु जब मनुष्य ने पृथ्वी पर अपने पैर पसारने आरंभ किए तो मनुष्य ने अपना कब्जा, अपना आ, मतलब साम्राज्य बढ़ाता चला गया, बढ़ाता चला गया और चारों ओर वो सोचने लगा कि प्रकृति मेरी है और संपूर्ण प्रकृति पर सिर्फ और सिर्फ मेरा अधिकार है। आज चारों तरफ उसने अपने आसपास सीमेंट के ऐसे जंगल खड़े कर दिए कि जिसके कारण उसकी सहचरी प्रकृति सिमट कर रह गई है। उसने प्रकृति से सदैव लिया ही है, उसने लगातार सदियों से उसका दोहन किया है। उसने अपनी सहचरी के धैर्य को, प्रेम को खो दिया है और धोखा भी दिया है। आज प्रकृति ने अपने सहचरी रूप को छोड़कर विकराल रूप धारण कर लिया है। जो कभी उसकी सखी हुआ करती थी, जो कभी उसकी मित्र हुआ करती थी, आज मनुष्य ने उसकी मित्रता को ऐसा धोखा दिया है कि सब कुछ नष्ट कर दिया। तो प्रकृति भी उसकी सहचरी ना बनकर अब विकराल रूप धारण कर चुकी है, भयंकर रूप धारण कर चुकी है। मनुष्य ने उसकी सीमाओं को इतना अतिक्रमण कर लिया कि वह स्वयं अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए भरसक प्रयास कर रही है। तो तभी तो कभी-कभी प्राकृतिक आपदाएं आ रही हैं, तो कहीं नेचुरल डिजास्टर जिनको हम कहते हैं, उनके कारण मनुष्य फिर तहस नहस हो जाता है, फिर कुछ नहीं कर पाता। अगला प्रश्न है, vasant aaya कविता में कवि की चिंता क्या है, उसका प्रतिपाद्य लिखिए। क्यों मनुष्य चिंतित है? आज के मनुष्य की प्रकृति से संबंध टूट गया है। उसने प्रगति और विकास के नाम पर प्रकृति को इतना नुकसान पहुंचाया है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी भलाई के लिए प्रकृति का दोहन करता रहा है। महानगरों में प्रकृति के दर्शन ही नहीं होते, कहाँ वृक्ष हैं, कहाँ पेड़ हैं, कहाँ ताजी हवा है, कुछ नहीं दिखता, सब कुछ आर्टिफिशियल, सब कुछ कृत्रिम। चारों ओर इमारतों का साम्राज्य है। ऋतुओं का सौंदर्य तथा उसमें हो रहे बदलावों से मनुष्य परिचित ही नहीं है। कवि के लिए चिंता का विषय है। प्रकृति जो कभी उसकी दोस्त हुआ करती थी, सहचरी हुआ करती थी, आज उसकी शत्रु जैसी बन गई है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि मनुष्य और प्रकृति का जो संबंध था, जो बहुत गहरा था, मित्रवत था, वो आज शत्रुता में परिवर्तित हो गया है और इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मनुष्य है। आज मनुष्य के पास अत्यधिक सुख सुविधाओं युक्त साधन है, परंतु प्रकृति के सौंदर्य को देखने और उसे महसूस करने की संवेदना शेष ही नहीं बची है। वो उसकी भावनाओं को, उसकी संवेदनाओं को समझता ही नहीं है। उसे कार्यालय में मिले अवकाश से पता चलता है कि हाँ भाई कुछ छुट्टी है, अच्छा तो आज बसंत पंचमी है, ओ ओके ऑफिस की छुट्टी है, तब जाकर हमें पता चला कि अपने आसपास हो रहे परिवर्तनों से अवगत तो कराते हैं, परंतु वह मनुष्य के हृदय को आनंदित नहीं कर पाते। मनुष्य और प्रकृति का प्रेमिल संबंध आधुनिकता की भेंट चढ़ चुका है। आने वाला भविष्य इससे भी भयानक हो सकता है। तो यहाँ पर कवि हमें ये सचेत करना चाहते हैं, वार्न करना चाहते हैं कि संभल जाओ, अभी भी वक्त है। यदि हमने प्रकृति को सही से उसका मित्रवत व्यवहार किया और उसका उपयोग किया तो हम अभी भी अपने भविष्य को संवार सकते हैं और आने वाली पीढ़ी को सुख समृद्ध जो समाज है या माहौल है वो दे सकते हैं। अब हम चलते हैं तोड़ो कविता के प्रश्नोत्तर की तरफ। पत्थर और चट्टान शब्द किसके प्रतीक हैं? तो तोड़ो कविता में पत्थर और चट्टान बंधन और बाधाओं के प्रतीक हैं। बंधन और बाधाएं मनुष्य को आगे बढ़ने से रोकती हैं, इसलिए कवि मनुष्य को इनके हटाने के लिए प्रेरित करता है। साथ ही साथ ऐसे कठोर और पत्थर दिल इंसानों की ओर भी इशारा कर रहा है जिनके मन में संवेदना ही नहीं है, जो किसी के प्रति दया की भावना ही नहीं रखते हैं। उनके अनुसार यदि इनसे पार आना है तो इन्हें तोड़कर अपने रास्ते से हटाना पड़ेगा, तभी मंजिल पाई जा सकती है। अगला प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए, भाव सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। बेटा इस तरह के प्रश्न आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो मिट्टी में रस होगा ही जब वह पोसेगी बीज को, हम इसको क्या कर डालें इस अपने मन की खींच को, गोड़ो गोड़ो गोड़ो। यदि हम मिट्टी, अब कैसे मिट्टी में बीज कब उत्पन्न होंगे, फसल कब लहलाती है, बंजर भूमि में नहीं, उपजाऊ भूमि में। बस ऐसा ही हमारे हृदय के बारे में सोचो तो कब हमारा दिल या हृदय या मन प्रफुल्लित होगा, जब उसमें अच्छे विचार होंगे, प्रेम होगी, सद्भावना होगी, परोपकार की भावना होगी, तब कहीं जाकर हम आनंदित होकर रह पाएंगे। यदि मन में द्वेष की भावना, नफरत की भावना, जलन की भावना ये रहेगी तो हम आनंदित नहीं हो पाएंगे और फसल नहीं लहला पाएगी, ठीक है।
भाव यह है कि मिट्टी का उपजाऊपन ही बीज का पोषण करता है, उसे फसल रूप में आकार देता है। मिट्टी में यदि उपजाऊपन नहीं होगा तो बीज का पोषण नहीं हो पाएगा। ऐसे ही मन की स्थिति है, जब तक उसके अंदर खीज, चिड़चिड़ापन विद्यमान होगी, उसकी सृजन शक्ति उससे प्रभावित होती रहेगी और वो कुछ नया इनोवेटिव करने की कोशिश भी करेगा तब भी वह नहीं कर पाएगा। अतः सृजन के लिए खीज को मन से बाहर निकालना होगा। इन पंक्तियों में कवि धरती के माध्यम से मनुष्य की खीज को बाहर निकालने के लिए प्रेरित कर रहा है। अगला प्रश्न है, कविता का आरंभ तोड़ो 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 से हुआ है और अंत गोड़ो गोड़ो से हुआ है। विचार कीजिए कि कवि ने ऐसा क्यों किया? तोड़ो तोड़ो तोड़ो, जहां कहीं भी तोड़ने की बात आती है तो ऐसा लगता है विनाश, लेकिन यहाँ पर तोड़ो का मतलब रचना से है, सृजन से है। ठीक है, ऐसा करने के पीछे कवि का विशेष उद्देश्य है। तोड़ो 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 से कविता आरंभ करके मनुष्य को विघ्न, बाधाएं, खींच इत्यादि को चकनाचूर करने के लिए प्रेरित किया है। इस तरह मनुष्य संकट से बाहर आ जाता है और मन को सोचने समझने की शक्ति का विकास होता है। विघ्न, बाधाएं, खींच मनुष्य के विचारों को प्रभावित किए रहती हैं और कुछ भी करने से असमर्थ होता है। और गोड़ो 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 सिवाय मन को मजबूत बनाकर सृजन शक्ति को बढ़ाता है। गोड़ो मतलब जब हम कुछ भी बीज बोते हैं तो उसके लिए कहा है वो, ठीक है। तो जैसे धरती के अंदर व्याप्त चट्टान और पत्थरों को तोड़ने से उसका बंजरपन समाप्त होता है तथा गुड़ाई करके उस खेती उसे खेती योग्य बनाया जाता है, इसीलिए उन्होंने गोड़ो गोड़ो का प्रयोग किया है। ऐसे ही इन शब्दों के द्वारा कवि मन को विशेष बल देने का प्रयास करता है ताकि वह अपने सम्मुख खड़ी कठिनाइयों से लड़ सके और सृजन शक्ति, सृजन मतलब नई रचना कर सके और बलशाली बना सके। इस प्रकार मनुष्य का विकास संभव है। यदि मनुष्य अपने अंदर सद्भावना लाएगा तो विकास बिल्कुल होगा। अगला प्रश्न, ये झूठे बंधन टूटे तो धरती को हम जाने। यहाँ पर झूठे बंधनों और धरती को जानने से क्या अभिप्राय है? झूठे बंधन मतलब किसके प्रति है? क्या मनुष्य भौतिक वस्तुओं की तरफ खिंचा चला आ रहा है? क्या मनुष्य सिर्फ पैसा पैसा पैसा, मोह माया इसी के दलदल में फंसता जा रहा है? तो कवि का निम्नलिखित पंक्ति में झूठे बंधनों से अभिप्राय है कि झूठे बंधन मनुष्य को अपने मार्ग से विचलित कर देते हैं, उसको एकाग्रचित नहीं रहने देते, कॉन्सेंट्रेट नहीं रहने देते, उसकी शक्ति को जकड़ देते हैं। जैसे धरती में व्याप्त पत्थर चट्टानें उसे बंजर बना देते हैं, वैसे ही मन में व्याप्त झूठे बंधन उसकी सृजन शक्ति को विकसित नहीं होने देते। धरती को जानने से अभिप्राय है कि इतनी शक्ति होती है कि वह समस्त संसार का भरण पोषण भली भांति कर सकती है, परंतु उसमें व्याप्त पत्थर और चट्टानें उसे बंजर बना देते हैं। ठीक उसी प्रकार से मनुष्य भी इतना कलात्मक है, इतना सृजनशील है कि वो जो चाहे वो कर सकता है, लेकिन उसके अंदर की जो दुर्भावनाएं हैं वो, वो भावनाएं दुर्भावनाएं उसे अच्छा करने से रोकती हैं। अतः हमें उसकी शक्ति और उसके महत्व को समझकर खेती योग्य बनाने की आवश्यकता है।
तो वैसे ही मनुष्य के अंदर शंकाएं, झूठे बंधन और इन जाल में फंसा रहेगा तो सृजन शक्ति का नाश करेगा। अतः अपने मन का अवलोकन करके अपनी शक्ति को पहचानना होगा और सभी बाधाओं को उखाड़ फेंकना होगा ताकि नया सृजन संभव हो सके। अगला प्रश्न है, आधे आधे गाने के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? आधे आधे गाने अर्थात कोई भी गीत हम कब गुनगुनाते हैं? जब खींचते हैं तब, जब मन चिड़चिड़ा हो तब नहीं। कोई भी गीत या कोई भी गाना हम जब गुनगुनाते हैं जब हमारा मन सही होता है, जब हम खुश होते हैं, जब अच्छा प्रतीत होता है। तो आधे आधे गाने के माध्यम से कवि कहना चाहते कि मनुष्य जब तक अपने मन में व्याप्त खींच और रूप को बाहर निकाल नहीं लेता तब तक उसका गाना अधूरा ही रहेगा। मन जब उल्लास तथा आनंद को महसूस करेगा तभी वह पूरा गाना गा सकता है। यह इस बात की ओर संकेत करता है कि मन के अंदर खींच तथा उबाऊपन नहीं होगा तो वह सृजन कर सकेगा। इस तरह उसका कल्याण संभव है। तो अपने मन की दुर्भावनाओं को हटाना होगा, क्योंकि जहां बुरी भावना है वह अच्छी भावना कैसे रह सकती है? क्या दिन और रात एक साथ हो सकते हैं? नो। क्या सुख और दुख एक साथ हो सकते हैं? नहीं। क्या खुशी और गम एक साथ हो सकते हैं? नहीं। तो फिर हमने ये कैसे जान लिया कि हमारा मन कैसा भी हो हम तो अच्छा कर सकते हैं? नहीं, अच्छा करने के लिए मन को अच्छा होना ही होगा। यही संकेत और संदेश दिया है कवि ने। तो प्यारे विद्यार्थियों, आशा करती हूँ आपने हर एक प्रश्न को समझ लिया है। प्रश्न को समझना ही होगा, तब कहीं जाकर हम उत्तर लिख देते हैं और उत्तर को जब समझ लेते हैं तो हम अपने शब्दों में बहुत अच्छे से लिख कर आएंगे और परीक्षा में अच्छे अंक भी प्राप्त करेंगे। बिल्कुल करेंगे। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। इसी तरह से बने रहो हमारे साथ। मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहना, खुश रहना। Bye, thank you so much.